इस चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे होमो इरेक्टरस के बारे में ये कौन थी, कहां से आए और इनका सांस्कृतिक परिदिश से क्या था। तो आए जानते हैं होमो इरेक्टरस के बारे में। होमो इरेक्टरस जो उनिसी सताब्दी के अंतिम दसक में दस्षिन पूर्व एसिया से कुछ जिवासम अफसेश मिला। जिसमें होमो इरेक्टरस का भी था। जिसके बाद ही मानवी उद्विकास के अपधार्णों को समझन का एक नया आयाम भी मिला। साथ ही उजिन दुबईस जिन्होंने इस जिवासम अफसेश को जावा मानव कहा। और इस खोज के द्वारा ही मानव की वास्तवी खोज की दिसा में एक महत्पूर्ण कार्य हुआ। साथ ही होमो इरेक्टरस को विलुप्त कड़ी की संग्या द प्रक्रिया या एक महत्पूर्ण कड़ी के रूप में देखी जाती है। उजिये दुबईस अपने इस खोज के लिए वर्तमान प्रकृति वेदा जो हैं अरनेस्ट होकेट से काफे प्रभावे थे और अरनेस्ट होकेट ने इस खोज से काफे पहली इस बात की भी कपियों की बीच की अवस्ता का कोई ऐसा प्रानी अवस्त से रहा होगा जो पूरी तरह से खड़े होकर चलने में सक्छम तो होगा ही लेकिन उसमें बोलने की छमता का अभाव रहा होगा। जिसे इन्होंने पिथी कैंथ्रोपस कहा जिसका साप्तिक अर्थ होता है वैसे उन्होंने 1891 हिस्वे में जावा के खोलू नदी के किनारे स्थित त्रिनिल नामक अस्थान से कुछ जिवास्म अवसेस की खोजगी और इस अवसेस के रूप में उन्होंने एक कपाल, फिमर, दो मोलर दात की प्राप्ती भी की जिसे उन्होंने विलुप्त कड़ी की संग् दी और इसका नाम पिथिक एंथ्रोपस रखा, जिसे जावा मानव भी कहते हैं, इसका साप्तिक अर्थ होता है खड़ा होकर चलने वाला कपी मानव, इस तरह से होमो एरेक्टरेस की अंतरगत हम मुखे रुप से दो तरह की जातियों का अध्यान करते हैं, जैसे पहला इसकी उद्विकासी स्थिति दीखें, तो जानेंगे कि पहले डार्योपितिकस, रामापितिकस, उस्ट्रोलोपितिकस, होमो हैविल्स, इसके बाद होमो एरेक्टरेस, जैसे दो भागों में बाटा गया, पिथिक अंतरोपस और सान्योथ्रोपस, इरेक्टरेस, इसके होमो निर्यंठल, इसके बाद होमो सेपियंस, इस तरह से इसकी उद्विकासी स्थिति कक्रम है, लेकिन इसके उद्विकासी स्थिति में बहुत ही कन्फूजन है, जैसे होमो एरेक्टरेस के संबन में, इसके पहले के, यानि के पुरगामियों के तुलना में, जितनी भी अ इस्थिति को निर्धारित करने के लिए जितने भी सिध्धान्त है सभी होमो एरेक्ट्रस को निर्यंठल का पूरवज मानते हैं तो आएए देखते हैं इनमें कौन-कौन से मानव सास्त्रियों ने इनकी उद्विकास से इस्थिति को दर्स आया है जैसे बोल सकते हैं कि उद् ने ढंक से बतलाने का प्रयास किया है तो पहले थे उजिन दुबईस जिन्होंने बताया कि पहले डारियोपितिकस फिर रामापितिकस फिर उस्ट्रोलोपितिकस फिर होमोहेबिल्स फिर रामापितिकस फिर निर्यंठल उसके बाद है होमोसेपिन्स अब देखेंगे ब्लै फिर होमोहेबिल्स, उसके बाद होमोएरेक्टरस, जिसके बाद होमोएरेक्टरस के दो भाग में बाटा गया, पीथिक एंत्रोपोस और दूसरा सान्योत्रोपोस, इस तरह से ब्लैक के क्रम थे, जिन्होंने उद्विकासिय स्थिति को दर्साया, अब देखेंगे वेर्डन इन्होंने होमोएरेक्टरस को किस रुप में उद्विकासि स्थिति को दर्साया, तो आईए जानते हैं, पहला डाजोपितिकस, फिर ओस्ट्रोलोपितिकस, फिर रामपितिकस, फिर होमोहेबिल्स, फिर होमोएरेक्टरस, इन्होंने भी होमोएरेक्टरस को दो भाग में ब पिथिक एंथ्रोपस और सान्य अथ्रोपस फिर इन दोनों से ही निर्यंठल का विकास हुआ उसके बाद होमो सेपेंस इस तरह से कई मानव विज्ञानिकों ने होमो एरेक्टेस के उद्विकास स्थितिक को दर्शाने का प्रयास किया अगर हम इनके सांस्कृतिक तो जावा और चीनी मानव के बीच साक्षिया दर्साते हैं कि ये लगतार भोगालिक पर्यावरन में अपना अस्थित्व बनाए हुए थे और ये गुफा से प्राप्त जली हुई अस्थिक के अधार पर क्या कहा जा सकता है कि अगनी का प्रयोग ये गुफा को घर्म करने खाना पकाने और जंगली जानवरों से अपने आपको सुरक्षा करने के लिए इस्तेमाल करते होंगे अगर कुछ और पूरातत वो मानव वग्यानी को के सिध्धानत को देखे तो हम जानेंगे कि जावा और चीनी मानव के कपाल के अधार पर या निर्सकर्स निकाला है कि या आदिम खोज थे और ये मस्तिक्स का सेवन यानि अपने दिमाग का उपयोग करते थे और कहीं न कहीं पर कपाल के साथ वच्छ और मुरू के अधार पर कहा जा सकता है कि इनका इस्तेमाल अनुस्ठान के लिए भी करते होंगे और अगर इनके टूल्स को देखें तो इस इस्तेमाल काटने फारने कुरचने इन सभी के लिए किया जाता होगा इनका जिवास्म आखेट पनिर्भा था और अन्य प्राणियों के अवसेसों में छोटे प्राणियों के अपेच्छा बड़े प्राणियों के अवसेस अधिक प्राप्त हुए हैं जैसे बोल सकते हैं कि बाग, सेर, चीता, घोडा इन सभी का सिकार करते थे और इन उक्करनों का स्थमाल पचपात के रूप में भी किया जाता था साथ ही होमो एरेक्टेस का धर्म कपारू था और तो और पेंडरिक ने बताया कि चीनी और चावा मानव के द्वारा ही निरियंठल मानव का विकास हुआ था और इनके परिनाम स्वरुप होमो सेपियन्स का विकास हुआ और उन्होंने यहां भी बतलाया कि चीनी मानव को मंगोलाइड गुफा में रखा गया था इस तरह से हमने आज होमो एरेक्टेस के बारे में जाना कहां से आए कैसे आए इनका उद्वेकासी स्थिति क्या था इनके प्रकार क्या है और इनके सांस्कृतिक परिद्रिश से भ अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट सेयर साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूले इससे मेरी अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचें